मेरे लिए सौभाग्य की बात है कि हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने मेरा भजन अपना ट्वीट किया है, शेयर किया है, इंस्टाग्राम पे भी शेयर किया है। हाँ जी, श्री रामचंद्र जी का मेरा पहला भजन है, और भी आ रहे हैं अभी, मतलब तेरह पंद्रह तारीख तक एक और आएगा प्रभु की मर्जी से। और मैं भोलेनाथ जी के भजन गाता था पहले, तो अब पहला एक भजन श्री रामचंद्र जी का गाया है। युग राम राज का आ गया, शुभ दिन ये आज का आ गया, हुई जीत सनातन धर्म की, घर घर भगवा लहरा गया।
22 जनवरी को प्रभु श्री राम की राम जन्मभूमि में प्राण प्रतिष्ठा होनी है और आज देश के प्रधानमंत्री मोदी जी की ओर से जो है एक आज सवेरे उनके सोशल मीडिया पर एक गाना शेयर किया गया और उस गाने के जो भजन जो गायक हैं वो है hansraj raghuwanshi, वो हमारे साथ हैं। उनसे जानते हैं कि उनके लिए आज कितनी बड़ी उपलब्धि है। सर ये बताइए कितनी बड़ी उपलब्धि है आपके लिए?
जयशंकर, जय श्री राम। मेरे लिए सौभाग्य की बात है कि हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने मेरा भजन अपना ट्वीट किया है, शेयर किया है, इंस्टाग्राम पे भी शेयर किया है। तो मैं ढेर सारा धन्यवाद करना चाहूँगा उनका और मेरे चाहने वालों का भी कि उन्होंने इस भजन को इतना बड़ा बनाया। और श्री रामचंद्र प्रभु जी का आशीर्वाद है तो और क्या बात है।
जिस तरह से आज प्रधानमंत्री की ओर से जो आपका एक भजन जो है वो शेयर किया गया, तो ये भजन आपने कब गाया था और आप पहले कौन से भजन गाते थे?
मैं भोलेनाथ जी के भजन गाता हूँ और भोलेनाथ जी और श्री राम जी मेरे में उनमें अंतर नहीं देखता, क्योंकि मैं हमेशा एक बात बोलता हूँ कि भोलेनाथ जी कहते हैं कि मैं तो श्री रामचंद्र प्रभु जी का सेवक हूँ और श्री रामचंद्र प्रभु जी कहते हैं कि भोलेनाथ जी मेरे स्वामी हैं। तो मैं भोलेनाथ जी के भजन गाता था, परंतु मैं काफ़ी वक्त से सोच रहा था कि मैं कि जय श्री राम एक रामचंद्र भगवान जी का एक भजन बनाऊंगा, क्योंकि मैं हर एक भगवान के, क्योंकि भगवान तो एक ही है परंतु अलग अलग है। तो मैं राधा कृष्ण के गाता हूँ, हनुमान जी के गाता हूँ, तो मैंने रामचंद्र जी के भी गाना था। तो वो मैं सोच तो काफ़ी टाइम से रहा था, परंतु वो हुआ अभी कि मैंने भजन बनाया और तीन हफ्ता पहले वो यूट्यूब पे डाला। तो मैं आपको ये भी बता दूं कि हम पूरा मेरे जो चैनल पे गाने आते हैं, मैं एक राइटर कंपोज़र हूँ, तो मेरे जो यूट्यूब पे भजन आते हैं वो विदाउट किसी ऐड के होते हैं, ऑर्गेनिक होते हैं, और उस पर सारे मेरे चाहने वालों का प्यार मिलता है और प्रभु रामचंद्र भोलेनाथ जी का आशीर्वाद मिलता है। बस उसी के दम पे मैं चल रहा हूँ और बस और कुछ नहीं होता। और इसलिए मैंने वो गाना बनाया, यूट्यूब पे तीन हफ्ते पहले डाला और ढेर सारा प्यार मिला। और आज आप बता रहे हैं कि, और मुझे भी पता लग चुका है कि हमारे हमारे देश के प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी ने मेरा भजन शेयर किया है, तो मैं अपने आप को सौभाग्यशाली मानता हूँ।
जिस तरह से मोदी जी ने आज आपका गाना शेयर किया, तो उसके बाद जो जो गाने को उन्होंने खुद लिखा अपने एक ट्विटर हैंडल पे भी कि जो ये गाना है वो सब सुने, तो क्या वो गाना था वो हमारे जो दर्शक हैं उन्हें सुनाइए।
मैं उसकी थोड़ी सी लाइन सुनाता हूँ।
युग राम राज का आ गया, शुभ दिन ये आज का आ गया, हुई जीत सनातन धर्म की, घर घर भगवा लहरा गया। जागा है अवध का भाग जी, गूंजा है विजय का राग जी, योगी संतों की अखियों से छलका है प्रेम अनुराग जी। सज धज के, सज धज के, ओ सज धज के लागे सबसे न्यारे राम, बोलो जय जय श्री राम।
तो रघुवंशी जी ये बताइए कि जो आप कहाँ से हैं, हमारे दर्शकों को ये बताइए कि आप कहाँ के रहने वाले हो और आप हिमाचल के किन वादियों से आप आए हो?
मैं वैसे पूरे हिंदुस्तान से हूँ, परंतु हिंदुस्तान की स्टेट है Himachal Pradesh. मैं देवभूमि से हूँ और देवभूमि से हूँ, मतलब डिस्ट्रिक्ट मेरा सोलन है। हाँ जी।
तो, तो आप किस तरह के पहले गाना गाते थे और अब जो राम का जो आप पहला गाना गाया है तो ये आपका फर्स्ट गाना है?
हाँ जी, श्री रामचंद्र जी का मेरा पहला भजन है, और भी आ रहे हैं अभी, मतलब तेरह पंद्रह तारीख तक एक और आएगा प्रभु की मर्जी से। और मैं भोलेनाथ जी के भजन गाता था पहले, तो अब पहला एक भजन श्री रामचंद्र जी का गाया है। हाँ जी।
तो जब प्रधानमंत्री मोदी जी काशी का कॉरिडोर का भी जब उद्घाटन किया था तो शायद उस समय भी आपने भोले भंडारी गाना जो है वो गाया था, वो उस गाने को थोड़ा दर्शकों को हमारे बताइए।
अब मैंने लाइव गाया था, वैसे गाना तो 2019 में आया था, मैंने लाइव गाया था जब उनका वो था। अच्छा, थोड़ा सा लाइन गाऊँ उसकी। ओ मेरा भोला है भंडारी, करे नंदी की सवारी, भोलेनाथ रे, ओ शंकर नाथ रे, ओ भोले बाबा जी दर तेरे मैं आया जी, खाली झोली लाया जी, खाली झोली भर दो जी। काले आसर पवाड़ा मेरा भोले बाबा, शिखर कैलाशा तेरा डेरा ओ जी। नर नारे नर नारे नर नारे नाना, नर नारे नर नारे नाना ना।
तो 22 तारीख को जो प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम है उस पर आपको निमंत्रण आया सर अब या नहीं?
आ, नहीं, मुझे अभी नहीं आया है। जैसी प्रभु रामचंद्र की मर्जी होगी, आएगा भी तो भी कोई चक्कर नहीं है, क्योंकि हम इसी में खुश है कि प्रभु रामचंद्र जी आ रहे हैं, और नहीं आएगा तो हम दोबारा चले जाएंगे जब भी टाइम लगेगा। तो प्रभु रामचंद्र की अगर मर्जी होगी तो मैं ज़रूर जाऊंगा, अगर नहीं होगी तो फिर आगे कभी जाऊंगा।
तो आज जो गाना आपका प्रधानमंत्री ने सोशल मीडिया पे शेयर किया तो उसके बाद आपके गाने की और कितनी जो है वो रीच बढ़ गई है?
हाँ जी।
फ़र्क तो पड़ा है, मतलब अभी मैंने देखा नहीं है, मैं सुबह से इंटरव्यू दे रहा हूँ <laughs> तो मतलब फ़र्क तो पड़ा है। और मैं फिर से उनका धन्यवाद करता हूँ माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का कि उन्होंने इसे शेयर किया, और पूरे मेरे चाहने वालों का भी मैं धन्यवाद करता हूँ, क्योंकि आपके उनके प्यार के कारण ही और भोलेनाथ जी के आशीर्वाद के कारण, श्री रामचंद्र जी के आशीर्वाद के कारण ये सब संभव हुआ है।
तो आगे भी आप राम जो के लिए किस तरह के गाने और आप तैयार करने वाले हैं?
मैं बहुत ही अच्छे अपनी कोशिश करूँगा कि मैं, देखो हर एक सिंगर आर्टिस्ट भजन बनाता है, अब वो चले या ना चले वो भगवान के हाथ में होता है, तो मैं बनाऊंगा और अच्छे अच्छे भजन लाने की कोशिश करूंगा।
तो ये थे hansraj raghuwanshi जी, इनका कहना है कि आगे भी वो जो है वो राम भक्त के जो गाने हैं वो गाते रहेंगे। News18 इंडिया के लिए चमन पलानिया, चंडीगढ़।